Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी बनारस में है, उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए बेटा। तुम्हारा पेपर जो बैक पेपर होगा, याद रखो बैक पेपर को हम इंप्रूवमेंट एग्जाम भी कहते हैं, बैक पेपर या फिर इंप्रूवमेंट एग्जाम, ठीक है। उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है याद रखना, आप bsc 3rd year में हैं तो तीनों पेपर एक साथ होंगे आपके, ठीक है। 18-19 तारीख से आपके पेपर स्टार्ट होंगे, आपको पता ही होगा सभी के। तो इसमें आपको क्या क्या पढ़ के जाना है याद रख लेना, इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। 18 तारीख से 17-18 तारीख से आपके पेपर है, ठीक है। इसके अलावा कुछ और नहीं देखना है। Chemistry के तीनों पेपर में आपको क्या क्या पढ़ के जाना है, तो अपने बुक नोट्स गेस पेपर जो भी है उस पर टिक लगा लो। इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। देखो एक तो बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को याद करेंगे आप, उसकी लिमिटेशन को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्रिस्टलीय फील्ड सिद्धांत जिसे सीएफटी कहते हैं, इसको आप याद करेंगे, जिसे क्रिस्टलीय फील्ड सिद्धांत कहते हैं, <clears throat> बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, इसको याद करेंगे। कार्बन धात्विक यौगिक जिसे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाने की विधि होती है, और कार्बन लिथियम यौगिक, इसको आप याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। उसके बाद में इस क्वेश्चन को आप नहीं देखेंगे, ठीक है। एलएस क्लोपिंग को देख लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ठीक है, इसको नहीं देखना है। और नीचे जाएंगे, फास्फोजीन बनाने की विधि और उनके गुण और उपयोग को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा आपके एग्जाम इंप्रूवमेंट के लिए। और <clears throat> निकल टेट्राक्लोराइड इसको नहीं छोड़ना है, इसको भी छोड़ देना है, ठीक है। देखो नाभिक स्नाही अभिकर्मक और इलेक्ट्रॉन स्नाही अभिक्रिया जो होती है उसको अच्छी तरीके से याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में लुईस इलेक्ट्रॉनिक इसको छोड़ देना। चक्रीय वर्णीय नियम को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपके गेस पेपर नोट्स में होंगे ये सारे, आप इन क्वेश्चनों को याद कर लेंगे। क्यूरी क्यूरी ताप को याद कर लेना, क्यूरी ताप क्या होता है। निकल ताप को छोड़ देना और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी को याद कर लेना और उसके बॉन्ड ऑर्डर को याद करेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाई, देखो कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और कार्बन मोनोऑक्साइड, इन तीन को याद करना, इनके बॉन्ड ऑर्डर को निकाल लेंगे विद डायग्राम के थ्रू, ठीक है। कार्बन धात्विक यौगिक इसको छोड़ देना है। उसके बाद में एच एस ए वी जो टिप्पणी होती है इस मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे कहते हैं <clears throat> देखो hard and soft acid and base, इसके बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉन विन्यास को याद कर लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, रेट लेना इसको, ठीक है। शैथिलीकरण क्या होता है आप इसको भी पढ़ के जाएंगे फर्स्ट पेपर में। उसके बाद में आपको क्या पढ़ना है, देखो स्पेक्ट्रम केमिकल सीरीज को पढ़ना है, ठीक है। सिलिकॉन बनाने की विधि इसको भी पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। धातु कार्बन को पढ़ेंगे और बाकी इसको छोड़ देंगे, कुछ नहीं पढ़ना है। मैग्नीज के कार को पढ़ लेना, अकार्बनिक रबड़ को छोड़ देना है, आर वन काइनो, हीमोग्लोबिन की संरचना को याद कर लेना है। अक्रिय गैस के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा ई एन ए और 18 इलेक्ट्रॉन रूल, एक ही इंपोर्टेंट, ये पूरे क्वेश्चन के अंतर्गत आ जाता है। और उसके बाद में एस वन और एस एन टू में अंतर देखेंगे और बाकी यहाँ कुछ नहीं देखेंगे। अम्ल वर्षा किसे कहते हैं, एक ये पढ़ लेना, विटामिन के नाम पढ़ लेना, और यहाँ हम कुछ नहीं देखने वाले हैं, ठीक है। और देखो हुंड का रूल इसके मोस्ट इंपोर्टेंट है, हुंड का रूल पढ़ लेना, हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है इसको पढ़ लेना, और ऑफबाउ का नियम और पॉली का नियम जो था उसको पढ़ लेंगे, डी ब्रोगली समीकरण को पढ़ लेंगे, ठीक है, डी ब्रोगली वेब समीकरण, बस इतना पढ़ना है और बाकी तुम्हें इसमें कुछ नहीं देखना। एक संकरण और देखना है, हाइब्रिडाइजेशन से कहते हैं, S P, S P hybridisation, S P two hybridisation और एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, ये तीन हाइब्रिडाइजेशन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, इनको आप पढ़ लेंगे। Chemistry के सेकंड पेपर में हमें क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, कार्बन धात्विक यौगिक ऊपर बता चुका हूँ, कार्बन लिथियम यौगिक ऊपर बता चुका हूँ, पायरोल और पिरोल बनाने की विधि इसको पढ़ लेना। उसके बाद में ओजोन इसको नहीं पढ़ना है। और आपको बहुलीकरण क्या होता है, जैसे योगात्मक बहुलीकरण और पॉली संघनन बहुलीकरण, ये दो प्रकार के बहुलीकरण होते हैं, योगात्मक बहुलीकरण और एक संघनन बहुलीकरण। इनको अच्छे तरीके से आप पढ़ेंगे, याद करके जाएंगे और इसको छोड़ देना है। ग्लूकोज के रिंग स्ट्रक्चर को याद कर लेना है, सेकंड पेपर में याद करेंगे, जिसे हम ऑर्गेनिक Chemistry कहते हैं। लैक्टिक के बारे में छोड़ना, सुक्रोज के गुणों पर, सुक्रोज के बारे में पढ़ लेना बेटा, इस सुक्रोज के बारे में, ठीक है, सुक्रोज के बारे में यहाँ पढ़ लेंगे, इसको उनके गुण और बनाने की विधि को पढ़ेंगे। और उसके बाद में आप देखेंगे नायलॉन सिक्स बाई सिक्स क्या होता है, इसके बारे में याद करेंगे। टेफ्लॉन के बारे में छोड़ देना, ये सब कोई नहीं को पढ़ना है आपको, ठीक है। सल्फा गुडे एडिनिन बनाने की विधि इसको पढ़ लेना है, और सल्फो कह सकते हैं फिनॉल फेप्थलीन बनाने की विधि इसको पढ़ लेना है। अमीनो अम्ल के विधि, अमीनो अम्ल बनाने की विधि देख लेना है, डीएनए आरएनए में अंतर देख लेना है। और यहाँ हमें केवल ये वाला स्पेक्ट्रम देखना जिसे कहते हैं एन एम आर स्पेक्ट्रम, बाकी ये छोड़ देना है। अवरक्त स्पेक्ट्रम को छोड़ देना है, इसको नहीं करना है कुछ भी, ठीक है। ये अम्ल क्षार ये सब कुछ छोड़ देना है, ठीक है। सल्फोनल बनाने की विधि को याद कर लेना और न्यूक्लिक के घटक भी छोड़ देना। प्रोटीन की संरचना के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी छोड़ देना है। और डेज क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे और ये भी छोड़ देंगे। और उसके बाद में फिनॉल फेप्थलीन रेंजिन बनाने के बारे में देखेंगे, ये इसको पढ़ लेंगे। और यूरिया फेर्मिन को छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी इन सबको कुछ नहीं करेंगे। नीचे इसके थर्ड पेपर में बेटा क्या क्या पढ़ोगे आप, देखो पेपर मोस्ट इंपोर्टेंट है, Back paper या फिर इंप्रूवमेंट जिसे कहते हैं। हुक का देखो नियम पढ़ लेना, हुक का नियम और सरलीकरण तंग समीकरण को पढ़ेंगे थर्ड पेपर में, ठीक है। इसको सबको छोड़ देंगे। बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, मोनोग्राफी थ्योरी मैं ऊपर बता चुका हूँ। उसके बाद में मोलरता और मोललता में अंतर, इसकी परिभाषा पढ़ लेंगे। और द्विध्रुवी आघूर्ण क्या होता है और बोहर का सिद्धांत, उनकी सीमाओं के बारे में पढ़ लेंगे। क्वांटम इफेक्ट को पढ़ेंगे, संकृत कक्ष को छोड़ देंगे, आई स्पेक्ट्रम को छोड़ेंगे, परमाणु स्पेक्ट्रम और आणविक स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। और हाइजेनबर्ग का अनिश्चित सिद्धांत पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। संकरण मैं ऊपर बता चुका हूँ, हाइब्रिडाइजेशन संकरण, इसको छोड़ देना है। और रमन इफेक्ट को पढ़ लेना है, Raman effect is most important है। स्पेक्ट्रोस्कोपी को छोड़ देना, बल नियतांक को पढ़ लेना है, क्वांटम दक्षता को याद कर लेना है बेटा। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपके पेपर में आ रहे हैं, ठीक है। कृष्ण का विकिरण को पढ़ लेना और क्वांटम दक्षता को ये भी छोड़ देना है, क्वांटम संख्या को छोड़ देना है।
ठीक है, चुंबकीय आघूर्ण गाल विधि द्वारा इसको भी छोड़ देना है। और देखो आइंस्टीन के प्रकाश तनुता का नियम, तनुता का नियम पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ेंगे। हिमांक का अपना इसको छोड़ देंगे, इसको भी छोड़ देंगे। और बाकी हमें क्यूरी वाइल्स नियम पढ़ लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी छोड़ देंगे। विद्युत चुंबकीय विकिरण के बारे में पढ़ लेना, इसको भी छोड़ देंगे। और संदीप्ति को पढ़ेंगे बेटा, संदीप्ति की परिभाषा और प्रदीप्ति की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है। राउल्ट का नियम पढ़ लेंगे, ठीक है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया को इसको पढ़ेंगे और ऊष्मा अभिक्रिया को याद करेंगे। समतापी विलयन को छोड़ देना है। और इसके बाद में देखो एक क्वेश्चन और देखना है जिसे कहते हैं बियर और लेवर्ट का नियम, ये वाला क्वेश्चन और देखना है, लेवर्ट और बियर का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। ये थे 2022 में जो अभी आपको 2021 के लिए जो 22 में हो रहा है जनवरी में आपका इंप्रूवमेंट एग्जाम हो रहा है, Back paper जिसे कहते हैं, Back paper हो रहा है, उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। Chemistry के तीनों पेपर एक साथ बनेगा, तो आप इन क्वेश्चनों को याद करके जाएंगे। ये थे बनारस यूनिवर्सिटी जिसे कहते हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना बेटा। इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और मत पढ़ना, बस यहीं से आपका 85% प्लस मतलब टॉप करके आएंगे आप सभी लोग। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you for watching this video, bye bye.